असलाम वालेकुम दोस्तों आप लोग देख रहे हैं मोबिन मालवा यूटूब चनल आज आपके लिए कोटा की बकरी लेके आये हूँ भाई नायाब और एंटिक पीस जो कभी-कभी निकलते हैं भाई इंशाल्ला सारी कोलेटियां आप लोग सामने हैं बकरी की इसकी किस चीज की तारीब करें भाई इसके रंग, रूप, कलर, सिंग, सिक्के हर चीज माशाल्ला है भाई जो एक बकरी में होना चीए भाई सारी खासियते हैं इंशाल्ला इस बकरी के अंदर है रशनली भाई मुझे भी बहुत पसंद है बकरी मगर हम थेरे भाई वेपारी आदमी हमारे पास बकरी हैं बकरे आते जाते रहते हैं भाई खाने पीने की बहुत माशाल्ला है भाई कोटा ब्रीड में है वजन मेंने तोला है भाई इसका 58 किलो वजन है और 33 इसकी हाइट है भाई अभी चार महिना और कुछ दस एक दिन की लोडेड है भाई इंशाल्ला 20 दिन क्यास पास ये बच्चे दे देगी भाई 20 दिन 25 दिन 18 जो भी इसके दिन कम जादा होते हैं तो इंशाल्ला उन टाइम पे ये बच्चे दे देगी भाई किसान से बात हुई थी भाई तो इससे पहले दो बच्चे दिये थे इसने और फिर अभी ये गावन है भाई जो इंशाल्ला 15 दिन में बच्चे दे देगी तो टाइम थोड़ा 15 दिन 25 दिन बागी था तो इंशाल्ला आप लोगों के लिए सेल के लिए लाए हूँ भाई के ट्रांसपोर्ट में ज़्यदा दिक्कत ने आईगी वरना मैं बच्चे देने के बाद ही सेल करता हूँ भाई क्वाई क्वाई की देखके बच्चों की उसके बाद इंशाल्ला जो होता है लावरो से काम चलता है तो बड़े बिडर से यह गावन है और फर्मा इस्टेक्चर बखरी का आप लोगों के सामने हैं और तर गुलाबी है भाई बहुत नायाब और फर्टेंटिक पीस है भाई मालवा का मेरा मेरा में काम है भाई मालवा में मेल फीमेल किट से गुलाबी आते जाते रहते हैं इसके लावा कोटा मेरे पास में पढ़ता है मेरे यहां सा 1.500 किलमेटर कोटा का जंगल पढ़ता है तो इंशाल्ला कोटा के अगर चलती हो देख ले हमारी पूरी कोशिश रेती है भई के नायाब से नायाब इंटिक पीस आप लोगे लिए निकाल के लावे और आज मिली थी वगड़ी तो आप लोगे लेके आया हूं जिसकिसी भाई को चलती हो देख ले अस्सलाम वालेकूं